सरोकार।
भारत पाक के संबंध खराब होने के बावजूद हुआ करार, हॉस्टिलिटी की स्थिति में दोनों देश एक दूसरे पर परमाणु हमला नहीं करेंगे। राजौरी में कल हुआ था आतंकी हमला, सुरक्षा बल क्षेत्र में निगरानी के लिए ड्रोन का संचालन कर रहे हैं। पीलीभीत में सुनगढ़ी थाना इलाके में कार अनियंत्रित होकर घर में घुसी, दो लोगों की मौत हुई। पंजाब के गुरदासपुर में बी एस एफ की कमालपुर पोस्ट पर ड्रोन फिर देखा गया, जिस पर बी एस एफ के जवानों ने बीस राउंड फायरिंग की। तुनिशा सुसाइड को लेकर शीज़ान खान की बहन आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। इस समय शीज़ान चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में है। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का। खबर Aligarh से है, जहां जैन समाज ने सम्मेद शिखर जी सिद्ध स्थान को भारत सरकार के द्वारा पर्यटन स्थल घोषित करने के विरोध में dharna प्रदर्शन किया। साथ ही राष्ट्रपति और पर्यटन मंत्री के नाम Aligarh जिला अधिकारी को एक ज्ञापन भी सौंपा। वहीं जैन धर्म के मुनि ने बताया कि सम्मेद शिखर जी जैन धर्म का सिद्ध स्थान है, जिसे सरकार द्वारा पर्यटन स्थल घोषित किया जा रहा है।
नाम है आपका, यहाँ किस लिए आए थे आप?
मेरा नाम है सोमिल जैन, रहने वाले हम हरदोगंज के और अतरौली के समाज हैं और Aligarh के समाज भी सभी लोग एकत्रित होकर के यहाँ पर डी एम साहब को ज्ञापन देने के लिए आए हैं। ज्ञापन देने का मेन कारण है कि हम हम लोगों का, जैन लोगों का सबसे बड़ा तीर्थ क्षेत्र सम्मेद शिखर जी, जहाँ से बीस तीर्थंकर भगवान मोक्ष गए हैं, उस जितनी पवित्र भूमि, इतने पवित्र स्थल को झारखंड सरकार ने पर्यटन स्थल घोषित कर दिया है, पिकनिक स्थल घोषित कर दिया है। अब बताइए आप, पर्यटक स्थल।
ये जैन सम हो गया।
किस संबंधों को लेकर ज्ञापन दिया था, क्या है?
ये जैन समाज द्वारा जो सम्मेद शिखर जी पर्वतराज को एक झारखंड सरकार द्वारा पर्यटन क्षेत्र घोषित किया गया है, इसके विरोध में जनपद Aligarh के जैन समाज द्वारा एक ज्ञापन महामहिम राष्ट्रपति महोदय, प्रधानमंत्री महोदय और अन्य को संबोधित ज्ञापन है, वो आवश्यक कार्रवाई के लिए यथाशीघ्र पहुंचा दिया जाएगा।
खबर संभल से है, जहां तीन थानों को जोड़कर नए सी ओ ऑफिस का उद्घाटन किया गया। वहीं पुलिस अधीक्षक ने अपराधों पर लगाम लगाने के लिए क्षेत्र अधिकारी को तीन थानों की जिम्मेदारी के साथ असमोली में फीता काटकर एक क्षेत्र अधिकारी के ऑफिस का उद्घाटन किया, जिसके बाद यह जनपद संभल का पांचवा क्षेत्र अधिकारी कार्यालय असमोली के रूप में जाना जाएगा। पुलिस अधीक्षक ने कानून व्यवस्था दुरुस्त रखने के लिए ठोस कदम उठाया है।
सर, ये आज असमोली में एक नया सर्किल बनाया गया है, क्या है सर इसका उद्देश्य पूरा और क्या था?
आज एक जनवरी के दिन असमौली में सी ओ ऑफिस के भवन का उद्घाटन किया गया है। यहाँ पर नया सर्कल बनाया जाना प्रस्तावित है। इसमें आज से यहाँ पर कार्यालय का जो कार्य है वो शुरू हो चुका है। यहाँ पर पब्लिक की जन शिकायत और उसकी व्यवस्था यहाँ पर कर दी गई है। ये अस्थायी रूप से व्यवस्था है। आगे जैसे यहाँ पर स्थायी रूप से जहाँ पर भी जमीन उपलब्ध होगी उसके हिसाब से यहाँ पे आगे बनाया जाएगा। इसमें नखासा, असमौली और अचौड़ा कंबो ये तीन थाने शामिल रहेंगे। यहाँ पर ये दूर का क्षेत्र पड़ता था, जो संभल से इसको देखना, इनमें पब्लिक की शिकायतों को सुनना में कठिनाई होती थी, जिसलिए ये नया स्टेप लिया गया है। मैं आप सभी लोगों को जनपद संभल की पुलिस की तरफ से नए साल की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथ में आपसे एक पुनः अनुरोध करता हूँ कि पुलिस और पब्लिक का जब तक सहयोग बना रहता है तो अपराधों पर लगातार नियंत्रण बनाए रखना बहुत आसान होता है। तो अतः आप सभी लोग इस दो हज़ार तेईस में पुलिस के साथ अपना सहयोग बनाए रखें। हम लोग आपकी सुरक्षा के लिए तत्पर हैं। धन्यवाद।
खबर औरैया से है, जहां इरवा कटरा थाना क्षेत्र के पास ट्रैक्टर और गाड़ी के बीच भिड़ंत हो गई, जिससे ट्रैक्टर अनियंत्रित होकर एक्सप्रेसवे के किनारे बनी पक्की नाली में जा गिरा, जिससे ट्रॉली में बैठी सवारियां ट्रॉली के नीचे दब गई, जिससे छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं सूचना पर पहुंचे थाना अध्यक्ष ने राहगीरों की मदद से घायलों को सुरक्षित बाहर निकाला और निजी वाहनों की मदद से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भिजवाया।
कहाँ जा रहे थे ये?
कि मेरे को छुटाने जा रहे थे थाने बिरौली, तो मेरे को पैसे का इंजाम लगा दिया था, तो वो छुटाने जा रहे थे।
हम्म। कितने बजे की घटना है ये?
ये अभी थोड़ी देर पहले की, लगभग साढ़े ग्यारह बजे की, भोजपुर के।
कहाँ के रहने वाले हैं? तो रोडवेज बस वालों को पकड़ लिया या नहीं?
नहीं, वो तो भाग्य रोडवेज खड़ी है, तो गाड़ी का नंबर है,
गाड़ी का क्या नंबर है?
फोन में खिंचा हुआ है।
रहने वाले कहाँ के हैं ये? क्या नाम है इनका?
भोज सुरेंद्र।
खबर कुशीनगर से है, जहां नए साल के पहले दिन कड़ी सुरक्षा के बीच नववर्ष मेला संपन्न हुआ। इस बीच देर शाम तक लोगों की चहल पहल रही। इस दौरान मेले में विदेशों से भी आए लोगों ने जमकर मस्ती की। वहीं इस मेले को सकुशल संपन्न कराने के लिए पुलिस प्रशासन काफी सतर्क दिखा। जगह जगह पुलिस फोर्स तैनात रही। डॉग स्क्वाड की टीम भी मेला परिक्षेत्र का भ्रमण कर संदिग्ध वस्तुओं की जांच करते हुए देखी गई। बिडला धर्मशाला में प्रशासनिक अफसरों की ओर से कंट्रोल रूम बनाया गया था, जहां उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, नगर पालिका, ई ओ थाना अध्यक्ष मेले की व्यवस्था की मॉनिटरिंग कर रहे थे। इसके अलावा अपर पुलिस अधीक्षक, सी ओ भी पुलिस चौकी पर मौजूद रहे।
इस समय हम मौजूद हैं भगवान बुद्ध की महापरिनिर्वाण स्थली कुशीनगर में। यहाँ पर नए साल के शुभ अवसर पर मेले का आयोजन होता है और यहाँ पर अपने गोरखपुर मंडल की बात तो क्या करें, बल्कि देश विदेश के भी सैलानी यहाँ पर आते हैं और इस मेले का लुत्फ उठाते हैं। हम अपने कैमरा पर्सन से चाहेंगे वो दृश्य भी दिखाएं, जहाँ पर लगभग हम यह कह सकते हैं कि लगभग हजारों नहीं बल्कि लाखों में इस मेले में भीड़ जुटी हुई है। कुशीनगर से prime tv के लिए ज्ञानेश्वर बर्नवाल।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम छिल्ले वोचू है।
कहाँ से आए हैं आप?
मैं अरुणाचल तवांग से आया हूँ।
यहाँ पर प्रथम दिन इस सत्र सत्र के प्रथम दिन यहाँ आकर के आपको कैसा अनुभव हो रहा है?
हमें मेरा मन को बहुत ज़्यादा सुकून मिला कि इतना पवित्र जगह और इतना धर्म स्थल में आकर हमको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। हमारा हम जो हम जिस रिलीजन को फॉलो करते हैं, बुद्धिस्ट को फॉलो करते हैं, हमारा हमेशा तमन्ना रहता है कि जहाँ जहाँ गौतम बुद्ध का चरण पड़ा है उस जगह में हम जैसे भी पहुँचने का कोशिश करते हैं। और आज यहाँ आकर मेरा मन को इतना सुकून मिल गया कि इससे ज़्यादा इससे पहले कभी आनंद प्राप्त नहीं हुआ। इस
इसके पहले भी क्या कभी आप इस नए वर्ष के अवसर पे आए हैं?
मैं मेरा ये इधर में पहला बार है, इससे पहले मैंने कभी मतलब इस जगह में नहीं आया। बस सिर्फ इतने है कि मेरा जो बुजुर्ग लोग था उनसे इसका बारे में कहानी सुनता था। आज यहाँ आकर बहुत खुश लग गया, बहुत मन को बहुत सुकून मिला। बहुत।
खबर औरैया से है, जहां ट्रेन की चपेट में आने से एक किशोरी की मौत हो गई। घटना के करीब एक घंटे बाद एक युवक भी ट्रेन से कट गया, जिससे युवक की मौत हो गई। दोनों घटनाओं में अजीब बात यह है कि दोनों मरने वाले लड़का लड़की रिश्तेदार थे। इस दोनों मौत के पीछे की वजह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाई है। वहीं पुलिस इस घटना को एक्सीडेंट करार दे रही है। साथ ही पुलिस ने दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जांच में जुट गई है।
दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार बाईस को लगभग ग्यारह बजे अछल्दा रेलवे स्टेशन पर एक लड़की का ट्रेन की चपेट में आने से मृत्यु हो गई थी। उससे लगभग चार किलोमीटर दूर जो लड़की के रिश्तेदारी में आता था, एक अट्ठारह वर्षीय युवक भी ट्रेन की चपेट में आने से मृत्यु हो गई थी। सबको पंचायतनामा भर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। आवश्यक विधिक कार्रवाई प्रचलित है।
प्रयागराज में नव वर्ष के पहले दिन ही लॉयंस हॉस्पिटल में ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया गया, जिसमें लायंस क्लब के सदस्यों ने ब्लड डोनेट करके अपने नए साल का प्रारंभ अच्छे कार्य से किया। वहीं स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर उमा जायसवाल ने कहा कि शिविर लगाने का उद्देश्य समय समय पर रक्तदान करके कई लोगों की जिंदगियां बचाना है। साथ ही ज्यादा से ज्यादा लोगों को रक्तदान करने के लिए प्रेरित करना भी है। साथ ही इस अवसर पर free O P D, blood test, B P, B M D कई तरह के निःशुल्क चेकअप भी किया गया। सुल्तानपुर में संदिग्ध परिस्थितियों में जिला कारागार में बंदी की मौत हो गई। इस घटना से जिला परिसर में हंगामा मच गया। जिला अस्पताल के सर्जरी हाउस पर परिजनों ने जमावड़ा लगा दिया। आपको बता दें कि परिजनों ने जिला प्रशासन और जेल प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया है। परिजन बोले, मंदी के बीमार और बंदी के बीमार और मौत होने की सूचना ही नहीं दी गई। ये पूरी घटना नगर कोतवाली के भट्टी जरौली गांव की है।
दस मिनट पे डिस्ट्रिक्ट अस्पताल सुल्तानपुर की इमरजेंसी में एक कैदी जिला कारागार सुल्तानपुर से मृत अवस्था में आया था। आ, उसको हम लोगों ने ब्रॉड डेड घोषित कर दिया है।
कुछ शरीर पे चोट निशान या कुछ ऐसा कोई?
अब तो तो पोस्टमार्टम के बाद ही पता चल पाएगा, ऐसा तो कुछ दिख नहीं रहा उसमें। मृत अवस्था में था तो उसको हम लोगों ने डिक्लेयर घोषित कर दिया है।
आठ महीने से जेल में, अगर उसकी तबीयत ख़राब रही बराबर तो उसकी आप जो है दवा क्यों नहीं लेकर आएगा, जेल प्रशासन उसका इलाज क्यों नहीं कराया? अगर उसकी कोई और परेशानी हुई तो फिर उसको जो है प्रशासन जो है जिम्मेदार है पूरा।
किस मामले में थे वो जो है जेल में?
ये इसमें जो मुलजिम थे
अभी ट्रायल चल रहा था।
अभी तक यहाँ से इनकी ज़मानत खारिज हुई थी, हाई कोर्ट गई थी, अब वो जो है वहाँ ट्रायल लगी हुई है। अब यहाँ क्या है कैसे है, अब तो प्रशासन जिम्मेदार है कि उसको बताए कैसे उसकी डेथ हुई है, प्रशासनिक जिम्मेदारी है इसकी।
बांदा में हटेटी पुरवा के गांव कहला में केन नदी के पास प्राचीन मंदिर में पंद्रहवां विशाल दीवारी नृत्य और मेले का शानदार आयोजन हुआ। मेले का आयोजन हर साल एक जनवरी को होता है। इस आयोजन में आसपास के लगभग बीस से पच्चीस गांवों के दर्शनार्थी आते हैं। इस आयोजन में दीवारी के कुल छह टीमों ने प्रतिभाग किया, जिसमें से बड़ोखर के रमेश पाल की टीम ने प्रथम स्थान हासिल किया। वहीं निमनीपार की टीम ने दूसरा स्थान प्राप्त किया। आयोजन में मुख्य अतिथि के रूप में विधायक प्रकाश द्विवेदी पहुंचे और सभी कलाकारों का उत्साहवर्धन किया। इस कार्यक्रम का आयोजन श्रीराम निषाद ने किया।
यहाँ पर एक प्राचीन मंदिर है हनुमान जी का, नदी के किनारे श्री कलोथर बाबा के नाम से जाने जाते हैं। प्राचीन मंदिर है, कई पीढ़ियों के बाद लोगों को पता चलता रहा कि मंदिर है मंदिर है, पूजा पाठ भी होती रही। और उसी के उसमें करीब ये पंद्रहवां साल है इस बार। ये पंद्रह साल बाद, पंद्रह साल से लगातार यहाँ पर भक्तों का ऐसा मानना है कि यहाँ पर प्रसाद चढ़ाते हैं और क्षेत्र में जितने गांव हैं दूर दूर के लोग भी आते हैं, अपना प्रसाद चढ़ाते हैं और कार्यक्रम का आनंद लेते हैं। दिवाली का कार्यक्रम होता है, कई गाँव की दिवालियाँ आती हैं तो दिवाली के टीम आते हैं और यहाँ पर दिवाली खेलते हैं, उनको उत्साहित किया।
उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए prime tv के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस।